हेलो दोस्तो मेरे सभी प्यारे प्यारे दोस्तो को नए साल की हार्दिक सुब काम लाएं मैं भगवान से दुआ करता हूँ दोस्तो कि आने वाला साल 2030 आपके लिए बहुत अच्छा रहे और जो आप चाते वो आपको मिले आपको अच्छा सवस्ते मिले और तरक्की मिले ठीक है दोस्तो नए साल में नए एनर्जी के साथ अपना वीडियो शुरू करते हैं और जो आज का प्रोड़क्ट लेके आए है वह बिल्कुल ही गजब का प्रोड़क्ट है ये मीनी लाइट है ओलान जी की मीनी लाइट है दोस्तो ठीक है तो पहले एक बार इसको खोल लेते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें क्या कुछ मिल जाता है यह यह देखो दोस्तों यह इस टाइप की पेकिंग में आती है इसको इसमें से कर लेते हैं लग और यह मारी लाइट है ठीक है इ देखते हैं इस बोक्स में क्या कुछ है सबसे पहले यह मिल जाती है में यूजर मैनुवल इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन लिख रखी है कि इसको कैसे यूज करना है कैसे क्या करना है और देखते हैं क्या है और यह है बाई एक वारंटी कार्ड मिल जाता है इसकी हमें वन येर की वारंटी मिल जाती है दोस्तो इसके सात में ठीक है यह क्वालणी सर्टिफिकेट का एक छोटा सा स्टिकर और यह सीलिका और कुछ नहीं है दोस्तो वोक्स खाली हो चुका है ठीक है अब आते हैं अपने प्रोडक्ट की उपर यह दोस्तो ऑलाण जी का प्राडक्ट है ओलान जी की मिनी लाइट है जो मोडल नंबर है वो है VL49 आप देख सकते हुए यहाँ पर यहाँ पर ओलान जी की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर इसका मोडल मिल जाता है इसमें हमें 2000 mm की बैटरी मिल जाती है दोस्तों ठीक है यदि इसके फिचर्स की बात करें तो वही इसमें हमें थ्री साइड कोल्ड शू माउंट मिल जाते हैं इसके उपर हम अपना माइक भी लगा सकते हैं जो वलोगिंग वगरा करते हैं तो वह शूटगन माइक इस पर लग कैसी ही क्योंकि ये जो शू माउंट होता ही है यहाँ पर सेट हो जाता है ठीक है सबसे पहले यहाँ पर देखो दोस्तों यहाँ पर आम हमें टाइप c की चारजिंग मिल जाती है इसको चार जोने में 2 गंटे लगते हैं और 2 गंटे चार जोने के बाद में बहुत अच्छा बैक अप देती है इसका जो बैक अप रहने वाड़ा है वो यदि हम फुल ब्राइटनेस में यूज़ करते हैं तो दो गंटे बैक अप देती है और यदी हम इसकी मिनिमम ब्राइटनेस लेवल सेलेक्ट करते हैं तो ये 300 मिनिट यानि की 3 गंटे 20 मिनिट तक चल जाती है ठीक है काफी अलका प्रोडक्ट है दोस्तों लाइट वेट है बिलकुल इसमें केवल 90 ग्राम यानि की 90 ग्राम वज़न है भाई इसको आप आराम से पोकेट में डाल गए कहीं पे भी ले जा सकते हो इजी टू कैरी है और यह यहां पर यह जो आप बटन देख रहे हैं दो यह देखिए यह ब्राइटनेस कम और ज्यादा करने के लिए दे रखे है रहो ठीक है यह मोड बटन इसको जो प्रेस करेंगे तो यह हमें इसका बैटरी इंडिकेटर शो करेगा और यह इसको ओल्ड करके रखेंगे तो यह इ आप बटन यह आप देखों और अब बिल्ड क्वाल्टी काफी अच्छी है ड्यूरेबल लग रही है और इसके फरंट में इसमें 49 LED लाइट होती है दोस्तों ठीक है सिंपल मिरर नहीं है दोस्तों यह डिफूजर टाइप में है इसका क्या बेनिफिट रहता है जब हम इसक आखों को नुक्षान नहीं पहुचाता है जैसे जो LED की तरफ देखने के बाद ऐसा फील होता है कि अंदे हो गए कुछ दिखाई नहीं देता इस से हमें बचाओ रहता है ठीक है आप इसको कैमरा और फोन दौनों में यूज़ कर सकते हो इसमें यह जो शो माउंट दे रखा है आज कल कई ट्राइपोड ऐसी चली हुई है जिसके उपर अम कोल्ड शो माउंट मिल जाता है उसमें आराम से लग जाएगी ब्राइटनेस काफी अच्छी है दोस्तों इसकी यदि कमरे में बिल्कुल पूरान दे रहा हो तो यह बहुत अच्छी रोस नहीं देती है ठीक है और आपके वीडियो स्यूट के लिए काफी अच्छा प्रोड़क्ट है और यह यह मेरा प्रिंटर है ठीक है यह हमारा कम्प्यूटर है मॉनिटर और यह सिपी यू यह हमारी रिंग लाइट है डिजिटक की डि आरल एटिन एच जिसका वीडियो अभी आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीक में या फिर उससे नेक्स्ट वीक में ठीक है अब इसकी ट्राइल चल रही है और यह हमारी लाइट का सेंपल है ठीक है आप देख सकते हो भई बिलकुल कोई भी लाइट नहीं है अभी एपनी इस लाइट को बंद करके दिखाता हूँ फिर आपको पता जलेगा यह देखो बंद कर दिए उस साइड में दरवाज़ा है वो थोड़ी हिरोस नहीं दिखाई दे रही है और पूरा रूम आप देख सकते हो ठीक है इस आपको पता चले जाएगा भई कि यह कितनी पावरफुल लाइट है अब मैं इसको उन करता हूँ अपनी ओलांजी की VL49 को यह देखो यह उन कर दिये भई मैंने ठीक है और अब इसका ब्राइटनेस लेवल बढ़ा देते हैं जो पहले आप देख रहे थे वो बिलकुल इसका मिनिममम पॉइंट था ठीक है और यह इसकी मैक्सिममम ब्राइटनेस है यह आप मेरे वीडियो के बेक्ग्राउंड में देखते होगे यह सब चीज है ठीक है यह हमारी LED लाइट है और यह हमारा वाइट बोर्ड और यह हमारा प्रिंटर यह देख लो बाई कती अब चाहे तो इसको इमर्जेंसी लाइट के तोर पे भी यूज कर सकते हो गड़ी वगएरा में साथ रख सकते हो ठीक है या घर पे टेबल लेंप की तरह कभी अमर्जेंसी में यूज करनी हो या स्टडी के लिए किछी और काम के लिए तो आराम से काम दे जाएगी वई क्योंकि ब्राइटनेस और इसका बेक अप बहुत ही बलाजवाव गड़ ठीक है मेरे को तो काफी अच्छा प्रोड़क लगया भई ठीक है आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और यार कम से कम चैनल को तो सब्स्राइब करें लेना यदि आपने अभी तक नहीं किया हो और वीडियो पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर लेना ताकि आपको और ऐसी इंप्रोटेंट वीडियो मिलते रही है ठीक है अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए राम राम अगेन हैपी न्यूएर टू आल मैं फ्रेंड्स हैपी न्यूएर दोस्तों